नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Anup online पर। तो हम लोग करेंगे आज number system का बहुत ही important topic unit digit, और हम लोग सीखेंगे कि एक ही ट्रिक से कोई किसी भी नंबर का आप unit digit निकाल सकते हैं। एक ही ट्रिक से किसी भी नंबर का unit digit निकाल सकते हैं और देखते ही आप बता सकते हैं कि इस नंबर का unit digit क्या होगा, केवल दो सेकंड में। तो हम लोग जो क्वेश्चन देखेंगे वो पूरे क्वेश्चन previous year के पेपर से लिए गए हैं, तो video को लास्ट तक जरूर देखना। और हम लोग बिना समय गवाए आइए स्टार्ट करते हैं। तो कैसे किसी नंबर का unit digit निकालेंगे, तो कैसे किसी नंबर का unit digit निकालेंगे। तो हमारे पास जो फर्स्ट क्वेश्चन है वो है वन फाइव सेवन ज़ीरो का पावर है सिक्स सेवन, इसका हमको निकालना है unit digit. ठीक है, तो सबसे पहले unit digit निकालने की एक ट्रिक है, मैं पहले आपको ट्रिक बताता हूँ। ठीक है, तो देखिए, अगर किसी जैसे नंबर दिया है पंद्रह सौ सत्तर, ठीक है, अगर हमारे पास ऐसा नंबर है जिसके लास्ट में क्या हो, जीरो हो, पाँच हो, छः हो और एक हो, लास्ट नंबर किसी संख्या का जीरो वन फाइव सिक्स है। देखिए यहाँ पर जीरो है लास्ट नंबर, यहाँ पर क्या है वन है ना लास्ट नंबर, यहाँ पर क्या है फाइव है लास्ट नंबर, यहाँ पर है सिक्स लास्ट नंबर। अगर किसी संख्या का जैसे पंद्रह सौ सत्तर है, इसका लास्ट नंबर क्या है जीरो है, इसका क्या है उनतीस सौ पच्चीस, इसका लास्ट नंबर कौन सा है पाँच है, सात सौ इक्यासी इसका लास्ट नंबर कौन सा है वन है, और छियालीस सौ छब्बीस इसका लास्ट नंबर कौन सा है सिक्स है। ठीक है, यहाँ पर फाइव है, यहाँ पर जीरो है और यहाँ पर वन है और यहाँ पर सिक्स है। तो ध्यान दीजिए, यदि जी यदि जीरो वन फाइव सिक्स अगर लास्ट नंबर है तो इसका unit digit भी वही नंबर होगा जो लास्ट में होगा। यहाँ पर जीरो है लास्ट में तो इसका unit digit जीरो ही होगा। अगर लास्ट में वन है तो इसका unit digit वन ही होगा। अगर लास्ट में फाइव है तो unit digit फाइव ही होगा, और अगर लास्ट में सिक्स है तो इसका unit digit सिक्स ही होगा। अगर ये नंबर्स हैं तो ये नंबर बस आप याद कर लेंगे, आप देखते ही बता सकते हैं उसका unit digit क्या है। ठीक है, और ध्यान दीजिएगा इसकी पावर में कुछ भी हो उससे हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, भले पैंतालीस सौ, पाँच हज़ार, दस हज़ार जितना भी पावर में है, बस हमको लास्ट नंबर देखना है। अगर लास्ट नंबर इन इसमें से कोई भी है तो उसका unit digit भी वही होगा, बिना सोचे समझे लिख देंगे। ठीक है, अब चलते हैं थोड़ा हाई लेवल के क्वेश्चन में जो एग्जाम में पूछे जाते हैं।
ठीक है, तो आप देख सकते हैं SSC 2011 में पूछा गया है क्वेश्चन, तिरालीस सौ सतासी की पावर है दो सौ पैंतालीस इंटू छः सौ इक्कीस की पावर है बहत्तर। अब देखिए यहाँ पर क्या चाहिए अपने को, जीरो वन फाइव सिक्स चाहिए लास्ट डिजिट। ठीक है, तो इसका देखिए तिरालीस सौ सतासी मतलब सात है लास्ट में, यहाँ पर सात है और यहाँ पर क्या है, एक है। अब देखिए एक वाला तो इसका तो चल गया, इसका unit digit क्या है, वन है, ये मल्टीप्लाई में है, इसका unit digit पता चल गया क्योंकि लास्ट में वन है, तो इसका unit digit क्या होगा, तो इसका unit digit क्या होगा, वन ही होगा। ठीक है, अब देखिए वन हो गया इसका unit digit. अब देखिए ये तिरालीस सौ सतासी है, अब इसका unit digit कैसे निकालेंगे जिसमें ये नंबर नहीं आएगा, कौन सा, जीरो वन फाइव सिक्स अगर लास्ट में नहीं है तब क्या करेंगे। देखिए तब करेंगे ये कि इसका पावर देखेंगे कितना है, दो सौ पैंतालीस है। इस, इसमें तो कोई पावर का मतलब नहीं है, अगर हमारे पास लास्ट में है one zero one five six तो अगर जीरो वन फाइव सिक्स है तो लास्ट में हमसे कोई मतलब नहीं है। लेकिन अगर जीरो वन फाइव सिक्स ना हो तो, जैसे कि यहाँ पर सेवन है, तब क्या करेंगे, देखिए तब उसका पावर देखेंगे कितना है, दो सौ पैंतालीस है, पावर में दो सौ पैंतालीस है ना, सीधे सीधे इसमें से कर दिए एक माइनस, तो हो गया दो सौ चौवालीस, हुआ दो सौ चौवालीस। अब देखिए दो सौ चौवालीस को हम लोग चार से कर दिए डिवाइड, हमेशा वन माइनस करके फोर से डिवाइड करेंगे हमेशा और हमेशा। अब देखिए काट दिए इसको, चार छंग चौबीस कट गया, बचा क्या हमारे पास चार, और चार एक कम होता है चार, तो शेष कितना बचा हमारे पास जीरो, शेष जीरो बचा ना। अब करेंगे यहाँ पर माइनस कर दिए थे, अब उसको कर देंगे प्लस, ठीक है, तो कितना हो गया ये वन। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर unit digit कितना है, अब देखिए यहाँ पर unit digit कितना है, सेवन है, तो रख दिए यहाँ पर सेवन, और यहाँ पर क्या आया था अपने पास लास्ट में वन आया था ना, तो इसकी पावर चढ़ा दिए वन। अब कर दो इसका multiply, seven into one seven, तो इसका जो unit digit है वो क्या आ गया सेवन। आसान है ना। देखिए देख अगर वो जीरो वन फाइव सिक्स नहीं है तो देखते हैं उसका पावर, पावर दिया है दो सौ पैंतालीस, दो सौ पैंतालीस में से एक माइनस किए तो आ गया दो सौ चौवालीस। अब उसको चार से डिवाइड करेंगे, हमेशा जो आएगा उसको चार से डिवाइड करेंगे, उसका शेष देखना है, चार छंग चौबीस छः और चार एक कम चार, पूरा पूरा कट गया, शेष बचा हमारे पास जीरो। अब जो माइनस के थे उसको कर देंगे प्लस, तो कितना हो गया वन। अब जो आएगा उसको लास्ट वाले नंबर के पावर में चढ़ा देंगे, लास्ट वाला नंबर है सेवन, पावर है कि चढ़ा देंगे क्या वन, तो सा-, सात की पावर एक मतलब सात ही होगा, और इधर इसका unit digit जो है वो वन है, इन दोनों का करना था मल्टीप्लाई तो कर दिए, तो जो सात आया वो है unit digit क्वेश्चन नंबर फाइव का। ठीक है, अब करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, एक सौ चौंतीस की पावर है चौरानवे और दो सौ चौंतीस की पावर है पंचानवे। ये आया है एसएससी टैक्स असिस्टेंट में दो हज़ार नौ में। तो अब देखिए ये क्वेश्चन को क्या करेंगे, जीरो वन फाइव सिक्स तो नहीं है इसमें लास्ट में, क्या है फोर है यहाँ पर, यहाँ पर भी फोर है, ठीक है, यहाँ पर भी फोर है और यहाँ पर भी फोर है, तो इस रूल से तो बनेगा नहीं जीरो वन फाइव सिक्स से। तो इसको कैसे करेंगे, सेम जैसे इसको किए थे। देखिए एक सौ चौंतीस है, अब जीरो वन फाइव सिक्स नहीं है तो देखेंगे इसका पावर, पावर है चौरानवे, तो चौरानवे में क्या किए, माइनस कर दिए एक, एक माइनस किए थे उसमें भी, एक इसमें माइनस किए, हमेशा ये रूल यही काम करेगा, ठीक है। माइनस किए एक तो कितना आया तिरानवे, अब तिरानवे को डिवाइड कर देंगे चार से, तो कितना आया चार दूनी आठ होता है, बचा क्या हमारे पास एक नौ, एक बचा ना, और ये तीन है। अब चार तिहाई होता है बारह, बचा कितना एक शेष, शेष एक बचा। अब जो माइनस किए उसको कर देंगे प्लस, तो हो गया यहाँ पर टू, ठीक है, टू हुआ ना, तो इस फोर की पावर लगा देते हैं टू, लास्ट वाले नंबर की पावर ये नंबर, लास्ट वाला नंबर फोर है और आया क्या हमारे पास टू, तो वही लगा दिए पावर में, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है प्लस है, अब देखिए यहाँ पर भी दो सौ चौंतीस है, पावर में पंचानवे, अब यहाँ पर भी जीरो एक पाँच छः नहीं है, तो इसका क्या करेंगे, इसका भी पावर देखेंगे, पावर दिया है क्या पंचानवे, माइनस करेंगे पहले एक तो कितना आया चौरानवे, अब इसको करेंगे चार से डिवाइड, तो चार होता है चार दूनी आठ, बचा क्या एक, और इधर हो गया चार, अब चार तिहाई बारह, दो बचेगा शेष, अब दो प्लस एक करेंगे हमेशा, जो माइनस की उसको कर दिए प्लस, तो हो गया तीन, मतलब चार की पावर आया तीन, तो हो गया तीन। अब हमको इसको सॉल्व करना है, अब इसको भी पूरा सॉल्व नहीं करना है। अभी देखिए फोर का स्क्वायर कितना होता है सिक्सटीन, चार का स्क्वायर सोलह होता है, प्लस चार की पावर तीन, चार चौक सोलह चौको चौंसठ, है ना। अब इसको हमको पूरा ऐड नहीं करना है, इसको हमको जोड़ना नहीं है। अब देखिए लास्ट नंबर देखिए छः है यहाँ पर, यहाँ पर चार है, तो छः चार कितना होता है दस होता है, बस लास्ट वाला नंबर ना, छः चार दस होता है, और दस में UNIT digit क्या है जीरो है, तो इसका जो आंसर है वो जीरो आएगा, जीरो होगा इसका UNIT digit, ठीक है। अब करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन।
देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन है हमारा, इक्कीस सौ छः की पावर है एक सौ दो प्लस दो सौ छियालीस की पावर है एक सौ तीन। ये आया है एस एस सी दो हज़ार तेरह में और आर आर बी भोपाल में पूछा गया है। तो इसको कैसे करेंगे? यहाँ पर क्या है, छः है लास्ट में, यहाँ पर भी छः है लास्ट में। हमारे पास रूल क्या है, जीरो एक पाँच छः होना चाहिए लास्ट में। तो यहाँ पर छः है, तो अगर छः है तो इसका unit digit कितना होगा, पावर में एक सौ दो है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, unit digit छः ही होगा इसका। प्लस इसमें भी छः है, पावर में एक सौ तीन है, एक सौ तीन से कोई मतलब नहीं है क्योंकि यहाँ पर छः है, जीरो एक पाँच छः में से कोई भी नंबर है ना छः, तो हो गया इसका भी unit digit सिक्स। अब इसको जोड़ दिए तो कितना आ गया बारह। अब इसका आंसर जो है वो दो आएगा इसका unit digit. ठीक है, तो आप देखते ही बता सकते हैं। देखिए इसका आंसर। अब देखिए तीन की पावर है चालीस, अब यहाँ पर तीन है, ठीक है तीन है। अब हमारे पास रूल क्या कहता है, जीरो एक पाँच छः चाहिए, वो तो नहीं है भाई। तो अब देखिए तीन है, अब वही वाला रूल लगाएंगे, इसका देखेंगे पावर, तो पावर कितना है चालीस है, चालीस में से एक माइनस किए तो हो गया थर्टी नाइन। अब इसको चार से डिवाइड किए तो हो गया चार से काटेंगे तो चार अठे बत्तीस होता है और चार न्याय छत्तीस, छत्तीस। अब बचा क्या हमारे पास तीन बचा, प्लस करेंगे एक, जो माइनस किए थे उसी को प्लस कर दिए तो हो गया हमारे पास चार। ठीक है, अब आया हमारे पास चार, चार आया ना, तो यहाँ पर क्या है तीन है, और यहाँ पर क्या आया था चार आया था, तीन की पावर लगा दिए चार। अब कर देंगे इसको सॉल्व, तो तीन का जब चार बार मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा इक्यासी, तीन तिकाई नौ त्रिक सत्ताईस त्रिक इक्यासी, जो हमारे पास एक है वो आया हमारा unit digit आंसर। ठीक है, तो बहुत ही कम समय में अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो एक या दो सेकंड में आप इसका आंसर दे सकते हैं। अगला प्रश्न है 122 की पावर 173, 122 की पावर 173। अब यहाँ पर भी जीरो एक पाँच छः नहीं है तो वो रूल काम नहीं करेगा। तो अब देखेंगे इसका पावर कितना है एक सौ तिहत्तर, पावर है एक सौ तिहत्तर। तो पहले माइनस किए वन को तो हो गया एक सौ बहत्तर, डिवाइड किए चार से तो हो गया चार चौक सोलह, बचा कितना एक, और ये कितना है दो, चार तीन बारह, मतलब यूनिट हमारे पास शेष कितना बचा इसका जीरो बचा शेष, पूरा पूरा कट जा रहा है ना, चार चौक सोलह, यहाँ पर एक बचा और ये दो ऊपर ले गए, अब चार तीन बारह पूरा कट गया, शेष जीरो। अब जो माइनस किए थे वन वो कर दिए प्लस वन, तो हो गया वो प्लस वन, वन आया हमारे पास। और देखिए यहाँ पर क्या है लास्ट में टू है, तो इस टू की पावर में चढ़ा दिए वन जो आया था, तो टू ही इसका है unit digit. ठीक है, क्वेश्चन नंबर टेन, इक्कीस सौ तिरपन, इक्कीस सौ तिरपन की पावर है एक सौ सड़सठ, एस एस सी दो हज़ार ग्यारह। ठीक है, इक्कीस सौ तिरपन की पावर है एक सौ सड़सठ। अब यहाँ पर भी जीरो एक पाँच छः नहीं है, तो यहाँ पर भी रूल यही वाला लगेगा। तो आप लोग क्या कीजिए, इसको सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए इसका आंसर, इसका आंसर आप लोग कमेंट करेंगे। ठीक है, तो अगर आपको हमारा video पसंद आया है तो हमारे video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।